नमस्कार, मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूं। आज धर्मवीर भारती द्वारा रचित अंधायुग का परिचय मैं देना चाहता हूं। खासकर आमतौर पर इस पे ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि अंधायुग के प्रतिपाद्य के विषय में एक सारगर्भित लेख लिखिए या अंधायुग के बारे में प्रकाश डालिए या अंधायुग का सारांश लिखिए। इस प्रकार के प्रश्न पूछा जा सकता है। सबसे पहले हम धर्मवीर भारती खासकर जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद रचित अनेक रचनाओं में विश्व युद्ध से जो त्रासदी को झेल चुके हैं, उन संपूर्ण कवि हो या नाटककार हो या कहानीकार या उपन्यासकार, मतलब यहाँ रचनाकार, लगभग सभी लेखक एवं रचनाकारों ने जो द्वितीय विश्व युद्ध की जो त्रासदी को देखने के बाद और एक विश्व युद्ध देखना या झेलना इस दुनिया के लिए बहुत मुश्किल है। इसीलिए लोगों में जागृति लाने के लिए युद्ध से आने वाले दुष्परिणामों को बताकर शांति की ओर ले जाने के लिए अनेक साहित्यकारों ने विभिन्न माध्यमों से जो अपने अपने अनुसार अनेक रचनाओं को जो सृजित किया है, इस प्रकार की रचनाओं में से एक रचना है अंधायुग। यह अंधायुग धर्मवीर भारती की सर्जनात्मक और आधुनिक संवेदना का निरूपक काव्य नाटक है। यह वह काव्य नाट्यात्मक प्रबंध है जिसमें महाभारतीय संदर्भों के शिलापट पर आधुनिक संवेदना का आस्थामय आलोक विकीरित हुआ है। ऐसी स्थिति में अंधायुग मात्र किसी अंधे युग की कथा मात्र नहीं है, अपितु अंधत्व के सहारे आस्थापूरित आलोक की ओर ले जाने वाली वह कृति है जिसमें परस्पर पीठिका भर हैं और उसके सहारे अभिव्यक्त संदर्भ संवेदनाएं नवीन और युग सापेक्ष हैं। अंधायुग में धर्मवीर भारती महाभारत के उत्तरार्ध की कथा को आधार बनाकर समकालीन बोध को वाणी दी है। इस प्रबंध की कथा का घटनाकाल महाभारत के 18वें दिन की संध्या से लेकर प्रभास तीर्थ में कृष्ण की मृत्यु के क्षण तक फैला हुआ है। अंधायुग के स्थापना भाग में स्वयं धर्मवीर भारती ने यह स्वीकार किया है कि इस काव्य की कथा आधुनिक युग की है, किंतु इस कथा को कहने का माध्यम है अतीत। इतना ही नहीं, धर्मवीर भारती ने भगवत गीता में प्रतिपादित अनासक्त जीवन दर्शन को आधुनिक संदर्भ में प्रस्तुत किया है। पराजय के कारण कौरव नगरी के महलों में चारों ओर उदासी छाई हुई थी। वहां के सूने गलियारों में केवल दो प्रहरी परस्पर बात कर रहे थे कि हम किसकी रक्षा के लिए हैं। वास्तव में यहाँ कोई रक्षणीय वस्तु ही नहीं है। उस बूढ़े और अंधे राजा की संस्कृति है। गलित अंगों वाली वेश्या की तरह अन्य प्रजाजनों को भी रोगी बनाती है और जिसने हमारी मेहनत को, हमारी आस्था को, हमारे साहस और श्रम को निरर्थक बना दिया है। इसी बीच आकाश में अचानक अंधेरा होने लगा। प्रहरियों ने समझा कि आकाश में बादल छा गए हैं, लेकिन वस्तुतः वे लाखों करोड़ों गिद्ध अपनी पांख खोले कुरुक्षेत्र की दिशा में चल पड़े थे। विदुर के आने पर धृतराष्ट्र बोले कि हे विदुर, जीवन में पहली बार आज मेरे चित्त में आशंका व्यापी है। विदुर बोले, यह आशंका जो आपके चित्त में व्यापी है, वर्षों पहले भीष्म, गुरुद्रोण और कृष्ण के मुख से निकली थी। कृष्ण ने कहा था, मर्यादा मत तोड़ो, मर्यादा मत तोड़ो, तोड़ी हुई मर्यादा कुचले हुए अजगर सी गुंजालिका में कौरव वंश को लपेटकर सूखी हुई लकड़ी सा तोड़ डालेगी। संजय तो घने जंगल में भटक रहे थे। कृतवर्मा संजय को देखकर बहुत आश्चर्य हो जाता है। इसी जंगल में अश्वत्थामा अपने अतीत को दोहरा रहे थे। उसे याद आ रहा था कि युधिष्ठिर की इस घोषणा से कि अश्वत्थामा मारा गया। द्रोणाचार्य ने अपने शस्त्र त्याग दिए थे और उन्हें निहत्था पाकर पापी धृष्टद्युम्न ने उन्हें शस्त्रों से खंडित कर डाला था। अश्वत्थामा दुखी होकर पहले तो सोचते हैं कि मैं जीवित रहूंगा और एक अंध बर्बर पशु की तरह वध करूंगा। इस प्रकार अश्वत्थामा सबको मारने के लिए तैयार हो जाते हैं और कृपाचार्य से कहते हैं कि मैं क्या करूं मातुल, मैं क्या करूं मातुल, मैं क्या करूं, वध मेरे लिए नहीं रही नीति, वह है अब मेरे लिए मनोग्रंथि। इधर हस्तिनापुर में संजय ने धृतराष्ट्र और गांधारी को युद्ध की पराजय की कथा कही। बचे कुचे घायल सैनिक वापस लौट आए, साथ साथ में युत्सु भी आ गए।
युत्सु धृतराष्ट्र और एक दासी के बीच में जन्मे हुए पुत्र थे। कौरव पक्ष लेने पर भी सत्य को कौरवों से अधिक बड़ा मानकर वो पांडवों की ओर से लड़ा था। वो लौट आया तो, लेकिन यहाँ के लोग ही नहीं, स्वयं माता गांधारी की घृणा से आहत होकर सोचते हैं कि यदि मैं असत्य से समझौता कर लेता, माँ की कटुता और प्रजा की घृणा तो न सहनी पड़ती। उसे कृष्ण से घृणा हो जाती है और कहते हैं कि जय है यह कृष्ण की, जिसमें मैं बदिक हूँ, मातृवंचित हूँ, सबकी घृणा का पात्र हूँ। युद्ध में पराजित दुर्योधन रक्त से सने हुए पड़े थे। वहां कृतवर्मा, अश्वत्थामा, कृपाचार्य पहुंचते हैं। अश्वत्थामा को सेनाध्यक्ष के रूप में अभिषेक अभिषिक्त करते हैं। कृतवर्मा और कृपाचार्य अश्वत्थामा को विश्राम लेने के लिए कहते हैं। वन में जिस पेड़ के नीचे वो विश्राम कर रहे थे, उस वृक्ष के ऊपर एक उल्लू ने एक सोते हुए कौवे पर वार किया और उसे मार दिया। इससे ज्ञात होता है कि युद्ध कैसे करें। तभी अश्वत्थामा पांडव शिविर पर आक्रमण किया और सर्वप्रथम अपने पिता के हत्यारे धृष्टद्युम्न का वध किया। बाद में सबको मारकर शिविर में आग लगा दी। इस प्रकार पांडव शिविर को ध्वस्त कर दिया। संजय द्वारा यह समाचार सुनते सुनते ही गांधारी बहुत प्रसन्न होकर अश्वत्थामा की प्रशंसा करती है। समाचार सुनकर अर्जुन अश्वत्थामा पर अग्नि बाण छोड़ते हैं। उसके बदले में अश्वत्थामा ब्रह्मास्त्र प्रयोग करते हैं। आजकल की परिभाषा में बोलना है तो न्यूक्लियर वेपन। तुरंत वेद व्यास आकर वापस लेने के लिए आग्रह करने पर भी विवश होकर अश्वत्थामा कहते हैं कि पीछे हटना मुझको या मेरे अस्त्रों को, पीछे हटना मुझको या मेरे अस्त्रों को मेरे पिता ने सिखाया नहीं। अच्छा तो सुन लो व्यास, सुन लो कृष्ण, यह अचूक अस्त्र अश्वत्थामा का निश्चित गिरे जाकर उत्तरा के गर्भ पर वापस नहीं होगा। श्री कृष्ण ने अश्वत्थामा से मणि छीनकर भ्रूण हत्या का शाप देकर छोड़ दिया। उनके अंग अंग पर शाप के कारण कोढ़ निकल आया और उसका सारा शरीर रोगी कुत्ते की तरह दुर्गंधपूर्ण हो गया। इससे क्रोधित होकर गांधारी ने कृष्ण को शाप दिया। तो सुनो कृष्ण, प्रभु हो या परात्पर हो, कुछ भी हो, सारा तुम्हारा वंश इसी तरह पागल कुत्ते की तरह एक दूसरे को परस्पर फाड़ खाएगा। तुम खुद उनका विनाश करके कई वर्षों बाद किसी घने जंगल में साधारण व्याध के हाथों मारे जाओगे।
समय बीतता गया, ब्रह्मास्त्र से झुलसी हुई धरती संभलने लगी। भीम की कटु उक्तियों से मर्माहित होकर धृतराष्ट्र और गांधारी वन में चले गए और युयुत्सु ने आत्महत्या कर ली। जंगल में आग लग गई। इस आग में कुंती, गांधारी, धृतराष्ट्र आदि सभी लोग मर गए। यादव वंश आपसी कलह के कारण सर्वनाश हो जाता है। वहां एक शिकारी ने कृष्ण के पैर को मृग का मुख समझकर बाण छोड़ दिया और इस प्रकार गांधारी का शाप सत्य हुआ। आश्चर्य की बात यह हुई कि बाण लगते ही कृष्ण के पैर से पीप भरा दुर्गंध पूर्ण नीला रक्त निकला और अश्वत्थामा का कोढ़ शांत हो गया। अंधा युग में प्राचीन काल और पौराणिक पात्रों के माध्यम से आधुनिक संवेदनाओं को अभिव्यक्ति दी गई है। उन्होंने पुराण कथा के द्वारा संकट बोध को अभिव्यक्ति देने के लिए इतिहास की पीठ पर वर्तमान को बोझ बनाकर नहीं रखा है। अंधा युग की कथा का हर बिंदु, हर संदर्भ वर्तमान युग की समस्याओं और स्थितियों को संकेतित करता है। पुरानी कथा में वर्तमान परिवेश की तीखी और यथार्थ चेतना के समावेश से अंधा युग न केवल मूल्यवान बन गया है, अपितु एक सार्थक काव्य नाटक भी हो गया है। इस प्रकार इस नाटक के माध-, काव्य नाटक के माध्यम से धर्मवीर भारती अतीत के, अतीत की घटनाओं और अतीत की कथा के माध्यम से आधुनिक युद्धजन्य त्रासदी और युद्धजन्य त्रासदी के द्वारा उत्पन्न विभीषिकाओं के बारे में सफल चित्रण किया है। कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद।